तो यहाँ पर बिसिकली लेटेस्ट गोवल केमरा 8.7 के साथ जो है बीटा वान का जो बिल्ट है अवल लेवल हो गया है अनुमा करके डेपलर के तरब से यह जो जी कैम का जो बिल्ट है तेने को बलेगा एंड यहाँ पर इस वीडियो के तरह आंजी इस जी कैम का जो रिबू कर दूंगा वापर जयकि इस जी कैम को डाउंट गर सकतों अंडरोइड 11 एंडरोइड 12 एंडरोइड 13 एंडरोइड 14 के साथ जो यह जो जी कैम का जो बिल्ट है काम कर जाएगा यापर हमने चले रेड़ बी नोट 11 डिवेस को बाच्चिस जी कैम को इस किया है इसके अलबा करके देखाएं काम कर रहा हैं without any problem ना आपर बात कर लेतें पर multiple lens का option से प्सक्राइब कर जाएगा या पर telephone lens का option से प्सक्राइब करते हैं देखेंश से इस तरह से बहां ऑप्शन से और वीडियो recording का option से काम कर जाएगा तो यहां पर इस Gcam को इंच्व कeszोल करने के बाद जाए by default जाहे multiple lens को Arm susceptible जो option से enable हो जाएग आपको यहाप जरे अलग से multiple lens को dapat जो option से enable नहीं करना होगा और यहाप जरे multiple lens ज़ँन से है एड किया गिया है anyway, m सबसे वहले यहां पर जहे इस option में टैप करके आप चाहे अल्टरे लेंस की उसकर सकते पर 1x 2x जूम का जो आप्शन से एड किया गया है प्लस यहां पर अने और में किया गया है यहां से अपर जो है अधर चाह थिड कर चाहते है अगर पर फॉर्ण के सथी बहुत ओटिपल लेंस का ऑपशन वोकस्त ट्राकिंग जो अप्श्न से एड किया गया है कुछ तरह से पुर्चे फोकस्त ट्राकिंग का जो आप्शन काम करते इने सब्सक्राइब राइटिनेशन श्याडव को एड्जस्ट कर पाऊगे एडनोंब बंप करके टिबलरों के तरफ से एज जी इंट्रस्टिंग इसको एड्ड क्या गया है। तो यहाप पर इस अपडेट के साथ जहें OIS का जो ओप्शन से एड्ड क्या गया है। simply पर video रिगटींग प्लस photo के साथ करें जहें OIS को use कर सकते ह। इसी gcam के साथ लुऋईशन का जो ओप्शन से एड्ड क्या घ्या है यह पर camera sensor की सब से super resolution को add कर सकते हो यह पर AUX button को fix किया गया है प्लस अपर auto add valence का option है यह पर 8K video recording का option से add किया गया है आपकी device को पर 8K video recording का support होना चाहिए प्लस इस आपर के साथ stable Gcam का experience देना का मिलागा इस Gcam Cup as a daily day बर use कर सकतो यह पर low light के दरण फॉटो के साथ इंप्रुमेंट देना के मिलते है प्लस 2X zoom का option से add किया गया है इस तरह से पर social share का option से काम कर जागे इसे भी add किया गया है यह पर auto night set mode का option से काम कर जागे इसे भी add किया गया है यह पर इस अबरेट के साथ बिटर पॉर्टर मोट के साथ यह photo को गलिक कर पाओगे और यह पर social share का option से काम कर जाएगा यह पर multiple lens के साथ यह यह पर photo गलिक कर सकतो इबन अल्टोड लेंस के साथ यह portrait mode का साथ photo को गलिक कर पाओगे प्लस 48 Megapixel का जो आप्सन से काम कर जाएगा और आटो आडवरेंस का जो आट किया गया है पिसकलिए Android 11 से Android 14 सभी Android वर्सन के साथ यह जो जिकाम का जो बिल्डे काम कर जाएगा ना पर बात के लेते फॉटो सेंपल के बारे में हमने अपर इस जिकाम के साथ जो ठेट सरी इस जिकाम के साथ जो अम ने नोटिस किया है अगर आपको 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 क्णर पसंद है तो आप इस जिकाम की उजपर सकतो अन फॉटो कोबशन कोभी नोज को नहीं मिलेदे हैं फॉटो अचिंट कलार के साथ जह फॉटो जळी काथ पेशन को मिल गया है प्लस कालार शेड़ एंड हाइलाइट के साथ भी इंप्रूमेंट देना के मिलता है देखई पर आपर हम एपने ब्राइट-Light के साथ फोटो क्लिक किया है देखई पर काफि बडिया फोटो कॉलते देना के मिलता है और अपर आटो आड वैलेंस का जोग बड़ोप्सन चाहेगा प्लस कोई भी green team का issue देने को नहीं मिलेगा प्लस यह पर जो है astro mode की उज़ कर सकतो यह पर low light photography के साथ भी आपको बढ़िया photo quality देना को भी लेगा यह पर जो है काफ़ी बढ़िया जो है mobile photography कर पाओगी इस Gcam के साथ यह पर EIS OS का जो option से काम कर जाएगा पर video stabilization का जो option से काम कर जाएगा तब definitely इस Gcam को try करके तो आपके device के उपर यह पर जो है bright light के साथ भी HDR mode का जो option से काफ़ी बढ़िया तरी से काम करता है इस Gcam का जो download link रहेगा नीचे description box में provide कर दूँगा वह आपर जाएगे इस Gcam को download कर सकतो और आपको photo sample कैसा लगा आप जरु से comment करके बोल सकतो ना पर बात कर लेते हैं आप जहे settings menu के बारे में settings उन्हों को थोड़ा सा explore करते सबसे पहले आपर जहेब location का option है camera sound को disable करने का option से add किया गया है यहापर Google Lens को शायशन का option है social share का option अब directly Gcam से photo and video को share कर पाओगे यहापर gashes का option है यहापर simply volume button के साथ जह है photo को click कर सकतो यहापर volume button के साथ जह है video को record करने का option प्लस device यहापर storage का option है यहापर अब देख सकतो कितना minute तक video को record कर सकतो कितना photos को click कर पाओगे इस भी add किया गया है advanced settings को बड़ जहे HDR control raw photos का option है यहाप जहे AGVC forward में video को record कर सकतो enable time lapse for astro photography का option है timer light का option है पर multiple lens का option से काम कर जाग है यहाप select कर सकतो customize कर पाओगे एंड इस तरह से सभी option है पर noise model auto add valence का option है यहापर जहे auto add valence को साथ जहे pixel 2, pixel 3, pixel 4, pixel 5, pixel 6 pro and pixel के अगलाग device का जो auto add valence है उसे select करने का option से add किया गया है एंड यहापर manual auto wide valence का option से काम कर जाएगा next यहापर framing hints का option है grid type का option है manual control का option है brightness and shadow को add जिस कर सकतो यहापर save selfies as preview का option है mirror photos का जो option से गाम कर जाएगे इस भी add किया गया है प्लस यहापर developer settings का option से add किया गया है तो यहापर developer settings के सथ आप जो नयनया features को enable कर पाएगे जोकि by default enable नहीं रहत है जैसे कि यहापर 4K 60PS का option है प्लस यहापर 8K video recording का option से add किया गया है इस option को enable करने के बाद जो है Google camera को reset करने के बाद जो 8K video recording का option से enable हो जाएगा बड़ डिफिनेटली आपका device को पर जहेए 8K video recording का support होना चाहिए तो आप जो developer settings के साथ जो है नयनया features को enable कर सकते हो यहापर जो है night side mode के साथ जो है astro photography का option है यह पर auto of call button है प्लस अपर raw settings का जो option से add किया गया है यहापर timer का option है फोकस को पर auto, near, far का जो option से काम कर जाएगा night side mode के साथ प्लस अप अल्टोइट लेंस के साथ भी night side mode की यूज़ कर सकते हो यहापर जो है portrait mode के साथ जो है face retouching, night side and timer का जो option से add किया गया है यहापर अल्टोइट लेंस के साथ भी portrait mode का जो option से काम करेगा प्लस यहापर जो है night side mode, raw photos, HDR mode, HDR enhance mode, top shot, timer का जो option से add किया गया है and double tap to zoom का जो option से काम कर जाएगा यहापर 10x t accept zoom का option है focus tracking का option है and यहापर panorama प्लस फॉτοस पर mode का option से काम कर जाएगा and यहापर panorama के साथ जो है उससे तरह से या पर इस Gcam के साथ जो धेर सरी options available है आप डिफिनेटली इस Gcam को ट्राय करके दोखा आपके device कूपर एंड रिसनली हमने आपर जो Google Camera 8.8 का जो latest build है उसका जो रिबू वीडियो है अपलोड के है आप सिंप्ली Gcam का जो प्लेइलिस्ट है वा पर जाके चेक आउट करके देख सकतो एंड वीडियो को लाइक कर देना वीडियो को शेयर कर देना चैलन को सब्सकाइब करके घंटी वाला आइकोन को दबाके औल सिलेट करके इंस्टेगाम में फॉलोगर सकतो एंड ये जो Gcam के जो बिल्ड़ेज तो Android 11 से Android 14 तक सभी Android device कोपर काम करके रेडमी, रेलमी, समसम, उपो, फीवो, वन प्लस तो डिफिनली अब इस Gcam को ट्राय करके देखो